युद्ध के सत्तर दिन, बेबसी के सत्तर दिन, दर्द के सत्तर दिन, पोर्ट और नौसेना बेस। यूक्रेन की कमर तोड़ने के लिए रूस की नजर शुरू से इन दोनों पर ही रही है और मारियापोल पोर्ट पर कब्जे के बाद Black Sea के जरिए वो नौसेना के मोर्चे पर भी चौकन्ना है। आपको हम दिखाते हैं हमारी संवाददाता गीता मोहन की एक्सक्लूसिव रिपोर्ट।
हम यहाँ Sevastopol नेवल बेस में हैं जो रूस के नेवल माइट को दर्शाता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट नेवल बेस है। जो Black Sea फ्लीट है रूस का, वो यहीं से ऑपरेट करता है। और हाल फिलहाल में आपने देखा है कि Black Sea फ्लीट काफी एक्टिविटी कर रहा है इन सारे वाटर्स में, जो Black Sea कहते हैं जिसको। ये 2008 से चलता आ रहा है और आज 2022 में हम इसको और स्ट्रेंथन्ड वे में देख रहे हैं। ये इंफ्रास्ट्रक्चर रूस के लिए बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि Sevastopol और क्राइमिया दोनों रूस के लिए स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस रखते हैं। यूक्रेन से अगर लड़ाई लड़नी है तो ये पानी, ये Black Sea बहुत जरूरी है। Black Sea का जो एक्सेस है उसके लिए Sevastopol नेवल बेस बहुत जरूरी है। Black Sea फ्लीट ने 2008 में जॉर्जिया के साथ जब लड़ाई हो रही थी तो ब्लॉकेड में इसी फ्लीट ने बहुत मदद की और इसी वजह से आज Sevastopol नेवल बेस यूक्रेन में जब ओडेसा की तरफ से आ, कुछ भी आता है आ, नेवल लड़ाई के तौर पे, तो यही बेस है जो उसको जवाब देता है, यूक्रेन को जवाब दे रहा है और यूक्रेन के ईस्टर्न टेरिटरीज को कैप्चर करने में ये जो नेवल माइट है, मिलिट्री माइट है, इसका बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। Black Sea और भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Sevastopol इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि जो एक्सेस है मेडिटेरेनियन, अटलांटिक और इंडियन ओशन का यहीं से होता है, तो इसको खोना रूस के लिए बिल्कुल ही नॉन निगोशिएबल है और एक ऐसी जगह है जिसे रूस कभी नहीं छोड़ेगा। रूस के अगर आप जियोग्राफी को देखें तो उनकी जो कैपेबिलिटी है, नेवल कैपेबिलिटी, वो बहुत लिमिटेड हो जाता है और इसी वजह से जो नॉर्थ और साउथ सीज में रूस के पोर्ट्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं ताकि वो लार्जर सीज यानी लार्जर वाटर्स, चाहे वो मेडिटेरेनियन हो, अटलांटिक हो या इंडियन ओशन हो, उन सब पर सब तक पहुंच पाए। इसीलिए ये Sevastopol नेवल बेस बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। ये जो नेवल बेस है और ये जो पानी है, यहीं से अब जो लड़ाई चल रही है रूस और यूक्रेन के बीच, इसी इन्हीं वाटर्स से वॉरशिप्स, सबमरीन्स भेजे जा रहे हैं। और अगर पानी में लड़ाई होती है और पानी में यानी कि वाटर्स, नेवल वॉरफेयर में अगर जीत हासिल करनी है तो रूस इस नेवल बेस को छोड़ नहीं सकता।
ओडेसा एक ऐसा पोर्ट है जहां से लड़ाई जो है यूक्रेन की जारी है, लेकिन क्योंकि वो शोरलाइन बिल्कुल सी माइन से भरा हुआ है, इसलिए अभी भी वहां पर बहुत जोरों शोरों से नेवल वॉरफेयर नहीं चल रहा। लेकिन अगर चलेगा तो फिर यही यही वो नेवल बेस है जहां से रूस अपने वॉरशिप्स भेजेगा और भेज भी रहा है, सबमरीन्स भेजेगा ताकि वो ओडेसा पोर्ट को गिरा सके, यानी कि कब्जा कर सके। अगर कब्जा कर लेता है तो फिर रूस के पास एक नहीं दो क्रिटिकल पोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर होंगे। यूक्रेन के पास ना नेवी रहेगा ना पोर्ट। कैमरा पर्सन सत्य राउत्रे के साथ सेवास्तोपोल नेवल बेस में गीता मोहन, आज तक।